हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ सीमा, आपका सीमा सीक्रेट रेसिपी में स्वागत है। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ schezwan sauce से बने Bread pizza की रेसिपी। ये Bread pizza खाने में बहुत टेस्टी लगता है और बच्चों को ये बहुत पसंद है क्योंकि इसमें चीज़ का यूज़ होता है। तो Bread pizza को हम बिल्कुल आसानी से घर पर बना सकते हैं। इसे बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है और फटाफट ये बनकर तैयार हो जाता है और ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है, बच्चों का ये फेवरेट होता है। तो जब भी हल्की फुल्की भूख हो तो बच्चों को आप ये Bread pizza बनाकर दे सकते हैं। इसे आप बच्चों को टिफिन में स्कूल के लिए पैक करके दे सकती हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं schezwan sauce से Bread pizza बनाना। तो Bread pizza बनाने के लिए मैंने यहाँ पर चार slice ब्रेड लिया है। अगर आप चाहें तो ब्राउन ब्रेड का भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर टू टीस्पून फ्रोजन Corn लिया है। अगर आपके पास फ्रेश हो तो आप फ्रेश यूज़ कर सकते हैं। वन एंड हाफ टी स्पून हम यहाँ पर नोज़ लेंगे। Jalapenos का टेस्ट खट्टा मीठा होता है और ये बहुत टेस्टी लगता है खाने में। Bread pizza, गार्लिक ब्रेड में भी Jalapenos का यूज़ किया जाता है और पिज्ज़ा में भी। सॉल्ट हम लेंगे टेस्ट के अनुसार। टू टीस्पून मैंने यहाँ पर schezwan sauce लिया है। थ्री टेबल स्पून मैंने यहाँ पर Butter लिया है। अगर आपके पास Butter नहीं है आप इसे किसी भी वेजिटेबल ऑयल में बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर ब्रिटानिया की Cheese slice ली है। आपके पास जो भी चीज़ अवेलेबल हो आप वो यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर पिज्ज़ा सीजनिंग ली है। पिज्ज़ा सीजनिंग में Oregano mix होता है, लेकिन अलग से डालने से इसका ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। अगर आप चाहें तो आप इनमें से एक चीज़ यूज़ कर सकते हैं। Chilli powder लिया है और मैंने यहाँ पर थोड़ा सा Chilli flakes लिया है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ब्रेड लेंगे, उस पर हम ये schezwan sauce लगा देंगे। आप जितना चाहे उतना इस पर schezwan sauce लगा सकते हैं, लेकिन अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप थोड़ा ही लगाएं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा तीखा और चटपटा होता है। तो हम schezwan sauce को ब्रेड पर अच्छे से स्प्रेड कर देते हैं। अब हम इसके ऊपर ये Cheese slice रखेंगे। अब हम इस पर ये थोड़ी सी Jalapenos लगा देंगे कहीं कहीं। Jalapenos से इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आएगा। अब हम इसके ऊपर ये थोड़ा सा Corn डाल देंगे। हम इनके ऊपर ये सीजनिंग डालेंगे। सीजनिंग आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। सबसे पहले हम इस पर ये थोड़े से Chilli flakes डाल देंगे। आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से डाल सकते हैं। अब हम इसके ऊपर ये Garlic powder डाल देंगे। अगर आप चाहें तो आप फ्रेश गार्लिक का भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसके ऊपर ये थोड़ी सी पिज्ज़ा सीजनिंग डाल देंगे। हम इसके ऊपर ये Oregano डाल देंगे थोड़ा सा। मुझे Oregano पसंद है तो इसलिए मैं थोड़ा ज़्यादा डालूंगी, पर थोड़ा सा सॉल्ट ऐड कर देंगे, ज़रा सा, ज़्यादा नहीं। तो इसी तरह मैं इन सारे ब्रेड को तैयार कर लेती हूँ। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इसमें schezwan sauce को स्किप करके टमाटो सॉस का यूज़ कर सकते हैं और आप इसमें ये Jalapenos यूज़ ना करें क्योंकि बच्चे इतना स्पाइसी खाना नहीं खा पाते हैं। तो आप अपने हिसाब से पिज़्ज़ा को बना सकते हैं। ये बिल्कुल स्पाइसी और टेस्टी तैयार होगा क्योंकि इसमें हमने Chilli flakes, Jalapenos का यूज़ किया है और schezwan sauce का भी यूज़ किया है, तो ये बहुत ज़्यादा टेस्टी और चटपटे बनेंगे। तो चलिए अब हम इन्हें ब्रेड को सेकने के लिए मैंने यहाँ पर डोसा तवा लिया है। अब मैं इसे ऑन कर देती हूँ और इसे हम थोड़ा गर्म होने देते हैं। ये पैन अच्छे से गर्म हो चुका है। इस पर ये थोड़ा सा Butter चला देंगे। गैस का जो फ्लेम है उसे हमने लो कर दिया है। इसके ऊपर हम ये ब्रेड रख देंगे और इसे हम एक बार अच्छे से इस तरह से हिला देंगे। जितना भी Butter है वो ब्रेड में अच्छे से चिपक जाए। और अब हम इसे ढक देंगे। अब दो मिनट में चीज़ मेल्ट हो जाएगी। इसकी फ्लेम को हमने लो रखना है। इसे हम एक बार चेक कर लेते हैं। तो इसे हम हटाते हैं ढक्कन को। देखिए, हमारे ब्रेड बिल्कुल से तैयार हो चुकी है, चीज़ भी मेल्ट हो चुकी है। अब हम इन्हें हटा लेते हैं। तो अब हम और ब्रेड को भी सेक लेते हैं। तो हम इस पर Butter लगाएँगे ऐसे। अब हम इन्हें भी रख देते हैं। हम एक बार ऐसे हिला देंगे ताकि Butter अच्छे से इसमें चिपक जाए। तो ये देखिए, इसे भी हमने अच्छे से ढक दिया लेते हैं। देखिए, ये अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देते हैं। इन्हें अब हम हटा लेते हैं। देखिए, Bread pizza बिल्कुल तैयार हो चुकी है, चीज़ अच्छे से मेल्ट हो चुकी है।
हमारी
तो इसे मैं अब आपको सर्व करके दिखाती हूँ। यहाँ पर एक ही पिज्ज़ा कटर लिया है। तो अब हम इसे ऐसे लेंगे और इसे इस तरह से काट देंगे, इसके ऊपर रख देंगे ऐसे काट के। देखिए, इसी तरह मैंने काट लिया है और इसे मैंने टमाटो सॉस के साथ सर्व किया है।
ब्रेड को दो टुकड़ों में सारे काट।
बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, ज़्यादा इसे हमें नहीं पकाना, नहीं तो जो नीचे का ब्रेड है वो जल सकता है। तो इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। अगर आपके पास सब्जियाँ हैं तो आप सब्जियाँ भी इसके ऊपर डाल के इसे बना सकती हैं। अगर आज आपको मेरी Bread pizza की रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप इसे अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए। और अगर आज आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। सब्सक्राइब बटन के साथ में जो बेल आइकन करना ना भूलें ताकि मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। अगर आपको मुझसे कुछ पूछना है या अगर आपको मुझे कोई सजेशन देना है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। मैं आपके सभी क्वेश्चन का आंसर देने की पूरी कोशिश करूँगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए बाय।